मुझे बहुत लोग मिलने आते हैं और मुझे ये कहते हैं कि मैं मैं कुछ करना चाहता हूँ, मैं आगे बढ़ना चाहता हूँ पर मुझे सब ने कहा कि तू नहीं कर सकता, तुझसे नहीं हो सकता और इसलिए शायद आज में डिप्रेस हो चुका हो मुझे लगता है कि हम दो आवाजों के बीच में फसे हुए है एक है दुनिया की आवाज और दुसरी है दिल की आवाज और सुनना ही है तो सही में दिल की आवाज सुनना शुरू करो क्यूंकि दिल होता जरा लेफ्ट में है पर बोलता हमेशा राइट बात एक example में आपको देना चाहती हूँ कि मेरे हाथ में अगर 2000 रुपे का note हो और एक हाथ में 2000 रुपे का सिक्का हो और अगर दोनों मेरे हाथ से गिर जाए मुझे पता ये आवास कौन करेगा note या सिक्का Of course, सिक्का शिलर ही आवास किया करते हैं जब वेल्यू बढ़ जाती है तो ऐसी आवाज है नहीं होती है That means आप कनेक कर सकते हैं अपनी लाइफ में जो लोग आपको बार-बार निगेटिव बोलते हैं, कोसते हैं समझ लीजेगा, वो चिलर है तुम्हें अपना वेल्यू बढ़ाना है क्रिकेट का खेल चल रहा हो प्लेयर्स खेल रहे हैं और ओडियंस चियर अप कर रही है चिला रही है, शायद कई बार ताने भी मारती है सुनाती भी है, आवास तो करती ही रहती है कोई भी खेल में आवास कौन करता है प्लेयर्स आवास करते हैं कि ओडियन्स आवास करती है अगर आपके जिन्दगी में बहुत लोग आवास करने लगे तो समझ लेजेगा आप सच्छे खिलाडी हो और वो अभी भी ओडियन्सी है और जब आपके अंदर यह एटिटूड आ जाएगा आपको कोई रोख ही नहीं सकता तो आज मैं आपको य दोस्तों उनकी जिन्दगी से इतना इंस्पिरेशन मिलता है कि जो बंदा गरीबी में जनम लेता है इतनी तकलीफे भुगतता है इतनी हद तक वो डिप्रेशन में चले गए थे कि कुछ समय तो उनकी जीवन का ऐसा बीता कि अगर कहीं चाको छुरियां है तो वो वहाँ से चले जाते थे विकि उनको ये डर था कि कभी में वो चाको उठा कि अपने आपको मार ना दो इस टाइप के डिप्रेशन में चले गए उसके बाद बिजनेस में फेलियर के बाद जब वो पॉलिटिक्स में आए वहाँ पे भी क्या हुआ कॉंटीन्यूसली फेलियर्स बट फिर भी बंदे ने हार नहीं मानी प्रहतना करता गया करता गया और एक दिन आता है चो वो अमेरिका के प्रेसिडेंट बनते हैं और ऐसे प्रेसिडेंट जो आज भी लोगों को इंफ्लूएंस कर रहे हैं तो आप क्यों गिव अप करते हैं थॉमस अलवा एडिसन मुझे लगता है सेल्यूट है इस बंदे को युग उस बंदे के अंदर जो भावना थी कभी हार न मानने की प्रहत न करने की आप जानते बिजली के बल्ब बनाने का उनका पैशन के मैं करना चाहता हूं और 999 बार फेल हुए दूस्तों आप सोचो कि अगर आपको एक बार दो बार पांच बार फेल हो जाते हैं छोड़ देते वो चीज को वो बंदा 999 बार हार ही नहीं मानता और तब जब वो बिजली का बल्ब ढूनता है तब एक इंटर्वियर उनके पास आते हैं और इंटर्व लेते ह और कहते हैं कि थॉमस आपको कभी शरम नहीं आई कि आप 999 बार फेल हुए थॉमस हसके कहते हैं कि नहीं कौन कहता है कि मैं 999 बार फेल हुआ हूँ अरे मैंने तो 999 ऐसे रास्ते ठोड निकाले हैं जिस रास्ते पे तो लाख प्रयात न करेगा पर विजली का बल्ब दही बना पाएगा हमारे एक्स प्रेसिडेंट डॉक्टर एपीज अबदुल कलाम उनकी जिंदगी में से भी बहुत को सीखने जती बाते हैं वो पाइलोट बनना चाहते थे और वो इंटर्विय देने के लिए गये थे और जो रिजल्ट आता है नौ लोग थे आठ लोग सिलेक अधिना उदास है यह कहते हैं कि मैं क्या करूं आज मेरा इंटर्वियू था आठ लोग सिलेक्ट हो गए और मैं अकेला रिजेक्ट हो गया इससे बुरी बात क्या हो सकती है तो उसान बड़े प्यार से कहते कि बिटा शायद तू अभी समझ नहीं पा रहा है और शायद हो स जब उन्होंने as a president supersonic plane में travel किया और जो वो land करते हैं वहाँ पे धेर सारे pilot थे जो उनको salute कर रहे थे उनको salami दे रहे थे उनके पद को जो respect देते हैं और सारे pilot जब उनको salute करते हैं तब उन्हें याद आता है कि अगर उस दिन मैं pilot बन गया होता तो शायद आज का दिन मु और उसी attitude ने उनको कहां से कहां पहुचाया और सोचे दोस्तों अगर यही attitude आप भी अपनाएं तो हम लोग कई बद चीज गलत ना हो जाए मुझसे गलती ना हो जाए इस दर से भी बहुत कुछ नहीं करते हैं याद रखिए गलती वही करते हैं जो कुछ करते हैं कुछ करन को आते हैं हम अपने सेमीनार लेते हैं वर्क्शॉप कंडग करते हैं और यही attitude जब हम लोगों के अंदर जगाते हैं हमने देखा है इतना transformation आता है जिंदगी के वो माइनस फेज में चल रहे थे और जब वो attitude जिंदा हो जाता है और आज वो तॉप के शिक्रों पर बैठे ह हो रहे हैं तोड़े इस हाड तुमोरो के बीवर्स बट नेवर गिव अप बिकास अदे आफर तुमोरो विल बीशन शाइन